होली का त्यौहार हिंदुओं का प्रमुख त्यौहार माना जाता है। इस त्यौहार को मनाने के पीछे भी कई प्रकार के तथ्य और कहावत हैं। बहुत सी कथाएं इसमें जोड़ी भी जाती है, जैसे कि प्रहलाद, कामदेव और पुतना की कथाएं। खास करके देवी पार्वती की भी कथाएं जुड़ी हुई है, जो हिमालय की पुत्री थी। वह चाहती थी कि उनका विवाह भगवान शिव से हो जाए। उनसे विवाह करने के लिए वह कई हजार वर्षों तक कठोर तपस्या करती हुई रही, लेकिन भगवान शिव पर उनकी तपस्या का कोई असर नहीं पड़ा और भगवान शिव अपने ध्यान में लीन रहे। फिर क्या था, कामदेव पार्वती की सहायता के लिए सामने आ गए और अपना प्रेम बाण चलाया और ध्यान में लीन भगवान शिव की तपस्या को भंग कर दी। तपस्या भंग होने से शिव जी का क्रोध ज्वालामुखी की भांति आग उगलने लगा। शिव जी ने अपनी तीसरी आंख खोल दी और उनका क्रोध इतना हुआ कि कामदेव जलकर राख हो गए। फिर भगवान शिव की नजर पार्वती पर पड़ी तो पार्वती की तपस्या ही सफल हो गई और शिव जी ने उन्हें अपनी पत्नी के रूप में स्वीकार कर लिया। लेकिन होली के आग में जलकर नाश होने के बाद आकर्षण की हार हुई और प्रतीकात्मक रूप से जीत भी हुई। इसलिए सच्चे प्रेम की विजय में यह उत्सव मनाया जाता है। होली की एक और कथा प्रचलित है जिसमें कंस ने कृष्ण को मारने के लिए पुतना नामक राशि को गोकुल धाम भेजा था। पुतना एक मायावी राजसी थी। उसने बहुत ही सुंदर स्त्री का रूप धारण कर लिया और गोकुल की महिलाओं के साथ बहुत आसानी से घुल मिल गई। उसने योजना अनुसार गोकुल के कई नवजात शिशुओं को अपना दूध पिलाकर शिकार बना लिया था। फिर वह कृष्ण को दूध पिलाना चाहती थी, लेकिन कृष्ण ने उसी समय पुतना का वध कर दिया। पुतना के विषपान के कारण ही कृष्ण का रंग भी नीला हो गया था। अपने रंग को देखकर श्री कृष्ण को लगा कि उन्हें ना ही गोपियां और ना ही राधा पसंद करेगी। वह उदास होकर बैठ गए। उनको परेशान देखकर माता यशोदा ने कहा कि जाओ और अपनी राधा को किसी भी रंग में रंग दो। अपनी माँ की बात मानकर कृष्ण ने राधा को अपनी पसंद के रंगों में रंग दिया। फिर क्या था, Radha-Krishna अपने प्रेम में डूब गए। उसके बाद से रंगों के इस त्योहार को हर्षोल्लास के साथ मनाया जाने लगा और मथुरा और वृंदावन की होली Radha-Krishna की इसी अलौकिक प्रेम कहानी की प्रतीत है। होली की कथाओं में एक कथा यह भी प्रचलित है कि प्रहलाद और होलिका की कथा शामिल है। जहां प्रहलाद हिरण्यकश्यप का पुत्र था, उसके पिता एक नास्तिक थे, लेकिन प्रहलाद भगवान नारायण के परम भक्त माने जाते थे। उनके पिता चाहते थे कि वह नारायण की भक्ति करना छोड़ दें, लेकिन प्रहलाद ये मंजूर नहीं कर सके।
और हिरण्यकश्यप ने अपनी बहन होलिका को प्रहलाद के साथ आग में बैठने के लिए कहा, क्योंकि होलिका को यह वरदान था कि वह अग्नि से नहीं जल सकती थी। लेकिन जब होलिका प्रहलाद को आग में लेकर बैठी तब उसका यह वरदान खत्म हो गया और होलिका अग्नि में जलकर भस्म हो गई और भगवान नारायण की कृपा से प्रहलाद को अग्नि कुछ भी नुकसान नहीं पहुंचा सका। इन तमाम कथाओं के आधार पर होलिका दहन और होली की खुशी पूरे दुनिया में मनाया जाता है, जहां सभी लोग रंग और अबीर गुलाल लगाकर अपनी खुशी का इजहार करते हैं, साथ ही प्रेम और भाईचारा का संदेश भी देते हैं। यह खबर आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। तब तक के लिए आपका शुक्रिया।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक ज़रूर करें।